Today our next stop is Maurawan. It is a small village in Unnao. Like always, there are old buildings here too. All are in ruins, but perhaps they are trying to tell their story. मजे की बात है, यहाँ आज भी सामंतवादी प्रवृत्तियां देखने सुनने को मिल जाएंगी। जैसा कि हमें मालूम है, मुगल काल में शासन व्यवस्था मजबूत करने हेतु बादशाहों ने परगना बसाए थे, जहां हाट बाजार लगाने की अनुमति थी। समय बीतता गया, 500 साल बाद आज भी परगनाओं में राजशाही प्रवृत्ति देखने को मिलती है। उन्नाव जिले में ऐसा ही एक गांव है मौरावां। इसका नाम मौरावां कैसे पड़ा इस पर मत भिन्न है। लोगों का मानना है कि मौरावां या मोरवान मतलब मोर का जंगल, शायद इस जगह पर कभी मोरों का वास होगा, इसीलिए इसका नाम मौरावां पड़ा। ऐतिहासिक रूप से अकबर के समय मौरावां एक परगना की सीट थी। आइन ए अकबरी के अनुसार 16वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इसे एक ईंट के किले के रूप में सूचीबद्ध किया है जो बैस राजपूतों द्वारा बसाया गया था। यहाँ ये मौरावां का सबसे पुराना एक खंडित किला है। बाहर और अंदर खंडहर अपनी कहानी स्वयं कह रहे हैं। आज से 400 से 500 वर्ष पहले मुगल यहीं से अपनी शासन व्यवस्था चलाते थे। इकोनॉमी दुरुस्त करने के लिए हाट व्यवस्था की जाती थी। हाट पर टैक्स वसूली की जाती थी। ताल्लुकेदार को एक निश्चित प्रतिशत कमीशन दिया जाता था। हाट उस जमाने के माल थे जो भारत के इंटीरियर गांवों में आज भी बदस्तूर जारी है। हाट मेले में बेचने के लिए दुकानदार लकड़ी के उत्पाद, धातु के बर्तन, मिट्टी के बर्तन, कपड़ा, खिलौने और अन्य दैनिक उपयोगी सामान लाते थे। सप्ताह में दो बार बुधवार और शनिवार बाजार लगता था। बाजार में किसान अपनी उपज गेहूं, जौ, चना, ज्वार, धान और दालें तथा सब्जियां भी बेचने लाते थे। 1800 के दशक में मौरावां गुरन मल के एक वंशज सेठ परिवार द्वारा ताल्लुका के रूप में चलाया गया। मूल रूप से सेठ परिवार को डोंडिया खेड़ा के राव मर्दन सिंह द्वारा परिवार की संपदा के लिए बैंकर और अकाउंटेंट के रूप में आमंत्रित किया गया था। बाद के वर्षों में राव मर्दन सिंह के उत्तराधिकारी रघुनाथ सिंह के साथ उनकी सेवा शर्तों के लिए वित्तीय विवाद होता रहा। 1850 में एक बार फिर विवाद के चलते संपत्ति जब्त कर ली गई और उनके प्रतिद्वंद्वी डोंडिया खेड़ा के राव राम बख्श सिंह को दे दी गई। ज्ञात हो 2013 में डोंडिया खेड़ा में खजाने के लिए खुदाई हुई थी।
जिसमें आधा खजाना मौरावां के हिस्से का भी कहा गया था। यह विवाद चलता रहा। आगे अवध के नवाब के हस्तक्षेप की मांग की गई। अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान उस समय की संपत्ति के मालिकानों ने ब्रिटिश सरकार का पक्ष लिया और बाद में उन्हें राजा की उपाधि दी गई। बीसवीं सदी के अंत में मौरावां महुआ और आम के पेड़ों के बागों से घिरा हुआ था। ये शहर अपने आभूषणों और बढ़ईगिरी के लिए प्रसिद्ध था, लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के होने के बावजूद धनाढ्यों व धन्ना सेठों की राजशाही प्रवृत्ति आज भी बखूबी जारी है।